वहीं ग्लेशियर फटने के बाद चमोली में जो तबाही मची उसने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया। हादसे के बाद से अब तक 36 लोगों के शव बरामद हो चुके हैं। इसके अलावा 160 से ज्यादा लोग अभी भी लापता हैं। जो लोग इस हादसे में मारे गए हैं, अभी भी लापता हैं, उनके परिजन अपनों की तलाश में भटक रहे हैं। अपने आंसू लिए लोग हर रोज कैंप में पहुंचकर अपनों के बारे में जानकारी जुटा रहे हैं, रो रहे हैं। लोगों में अभी भी ये उम्मीद बनी हुई है कि जो उनके बच्चे, पति, पिता इस हादसे के बाद से लापता हो गए, शायद वो जिंदा हों। अपनों के बारे में कोई जानकारी नहीं मिलने पर लोगों में उम्मीद भी है, सरकार के खिलाफ गुस्सा भी है और आंसू भी है। भोले भाले इन ग्रामीणों के आंसुओं से आप समझ सकते हो कि इनके दिल में कितना दर्द है।
ये घटना हुई, हम थोड़े आगे आधा किलोमीटर दूर पर थे। सारे इंटेक में जितने भी हमारे वर्कर लोग थे, वो वर्कर नहीं थे, हमारे बच्चे थे। हम देख रहे कोई हाथ हिला रहा था, कोई रो रहे थे, कोई भाग रहे थे। किसी शासन प्रशासन ने हिम्मत नहीं की। उस समय हम महिला तो हमारे लिए रास्ता बंद हो गया था। हम क्या करते थे उधर इधर आने के लिए, हम वहाँ से देखते देखते रहे। दो दिन में हम इधर हवाई पैड हवाई जहाज से आए हैं इधर, बड़ा मुश्किल से जान बचा के आई। और अभी हमारे बच्चों की कोई खबर ही नहीं है उसके अंदर। तो इतना शासन प्रशासन आ रहे हैं, कर क्या रहे हैं यहाँ, ये बताओ। हम बिलागढ़ से आ रहे हैं, ग्राम सभा तपोवन की महिला हैं। हम यहाँ अपने बच्चों को देखने के आए रहे, जिंदा है मरे हैं कुछ भी है, मुर्दा है जिंदा है, हम उनको देखने को आ रखे हैं। बस वो हम देख रहे हैं उनको कि हम हमको वहाँ सुरंग के अंदर जाने दो। हम देख रहे शासन प्रशासन तो आज एक हफ्ता होने बैठ गया, कुछ नहीं हुई। कहा है तुम्हारी मशीनें नहीं है, कुछ नहीं, एनटीपीसी के पास कुछ नहीं है। एनटीपीसी नहीं रहती तो हमारे ये घटना नहीं होती थी। संडे के दिन इनको छुट्टी क्यों नहीं होती? कैसी कंपनी है कि ये वर्करों के लिए छुट्टी नहीं है?
कि अगर संडे के दिन ओवर टाइम नहीं लगता तो हमारे बच्चे बच जाते, सब बच जाते।
सब बच जाते थे।
लेकिन एनटीपीसी ने जो है ओवर टाइम लगाया, क्यों लगाया?
कंपनी ने ऐसा क्यों किया?
हमारे बच्चों की डेड बॉडी हो चाहे सुरक्षित, उनको सुरक्षित निकालना जल्दी जल्दी प्रशासन का काम है, क्योंकि मशीनें वगैरह उनको देनी चाहिए ना न्यू टेक्निक पे। हम इसीलिए आए कि वहाँ देखने आए कि बच्चे कितना काम हुआ है कितना नहीं हुआ। मतलब हमारे बच्चे चाहिए हमें, चाहे डेड बॉडी चाहिए चाहे हाँ, और मशीनें चाहिए गवर्नमेंट को।
दो जुमान मैं भी बोलना चाहती हूँ बेटा।
माननीय माननीय मोदी जी से प्रार्थना है कि वो बच्चे जो हैं छोटे छोटे बच्चे, उनकी डेड बॉडी हो चाहे कुछ हो, काम जल्दी जल्दी किया जाए।
लास्ट बॉर्डर में बेटा हम यहाँ। सारे बच्चे माँ बाप घर में रो रहे बेटा। क्या कुछ दिन से कै- कैसे गाड़ी एक मशीन भी नहीं है हमारे यहाँ गांव के लिए। छह यहाँ लास्ट क्षेत्र है हमारा। हाँ कैसे माँ बाप कैसे रो रहे, आस लगी है हमारे बच्चे आएंगे आएंगे। कहाँ है हमारे बच्चे? हैं? कहाँ है हमारे बच्चे? रो रहे घर में, ये पोछा रहे इतनी इतना चावल आटा गाँव उधर उधर जा रहे तपोवन वालों को कोई पूछने नहीं आ रहा। अभी तक कोई नहीं आया, कोई नहीं आया बेटा, अभी तपोवन कोई भी पूछने नहीं आया।
तो आज तक उनको माँ बापों को, उनको भाई बंधुओं को यही बताया गया है कि वो हॉस्पिटल है, टेंडल से उनसे बराबर बातें हो रही है, तुम चिंता मत करो। पर जो घर वाले आज घर से बाहर नहीं निकल पा रहे ना, उनको इन्होंने सस्पेंड पर रखा है कि क्या करेंगे वो लोग। वो ये कह रहे कि हॉस्पिटल में ही है, पर धरातल पे तो कुछ आ नहीं रहा।
कभी कभी बोले 120 मीटर हो गए, कभी बोले 180 मीटर हो गए, कहाँ गए वो 100 मीटर? अभी भी तो 60 मीटर नहीं हो पाया ये। ये कहीं ना कहीं हम लोगों के साथ धोखा हो रहा और कहीं ना कहीं हमारे साथ गलत काम किया। सरकार के पास इतनी टेक्निकली है कि क्या नहीं कर सकती।